दो ही चेहरे ऐसे बचे हैं जो सीएम की कुर्सी को लेकर अपना ताल ठोकते हुए नजर आ रहे हैं, जिसमें राव इंद्रजीत सिंह और अनिल।
क्योंकि यहाँ पर अगर आप इतने बड़े नेता बनने का की बात करते हैं, आप ये कहते हैं कि भाई अगर कोई सबसे अधिक काबिल है सीएम बनने का BJP के अंदर तो वो मैं हूँ, लेकिन उनकी बेटी अगर चुनाव में हार जाती है तो ये अब।
क्या है, वरिष्ठ नेता है, इसमें कोई शक शुबा नहीं है और एक कार्यशैली जो है उनकी वो भी एक अलग तरीके की है। लगातार जो है यहाँ पर सरकार के अधिकारी हों चाहे कर्मचारी हों, तमाम जो है गृह मंत्रालय उनके पास पिछले वक्त में था, स्वास्थ्य मंत्रालय था, तो वहाँ पर रात में कई उन्होंने ऐसे इमरजेंसी दौरे किए जिसमें कई थानों की यहाँ पर जो पेंडिंग फाइल्स थी उनको लेकर अधिकारियों को फटकार लगाते हुए नजर आए, स्वास्थ्य सुविधाओं का जायजा लेते हुए नजर आए। तो एक जगह पर देखा जाए तो Anilvij की मांग बिल्कुल।
नमस्कार, मैं नाजमिन खान और आप देख रहे हैं SPN9news। आज अहम दिन था। अहम दिन इसलिए क्योंकि हरियाणा और जम्मू कश्मीर के परिणाम सामने आ रहे हैं। शुरुआती रुझान में जम्मू कश्मीर और हरियाणा में Congress पार्टी बाजी मारती हुई नजर आ रही थी, लेकिन जैसे ही समय पलटा तो भारतीय जनता पार्टी बहुमत के आंकड़े से भी आगे निकली। अगर हम हरियाणा की बात करें तो हरियाणा में एक जश्न का माहौल था कि Congress की सरकार हरियाणा में अब तो बन कर रहेगी, लेकिन जैसे समय पलटा भारतीय जनता पार्टी की सरकार बनती हुई नजर आ रही है। क्योंकि अगर हम रुझानों की बात करें तो भारतीय जनता पार्टी को कुल मिलाकर 48 सीटों पर बढ़त मिलती हुई नजर आ रही है। 90 विधानसभा सीटों में से 48 विधानसभा सीटों पर बढ़त, बहुमत से भी ज्यादा का आंकड़ा पार करना है। वहीं Congress पार्टी जहां लगभग शुरुआत में 70 सीटों पर बढ़त बनाती हुई दिखाई दे रही थी, वो 37 सीटों पर सिमट जाती है। लेकिन जहां भारतीय जनता पार्टी जीत की कुर्सी पर बैठ रही है, तो वहीं भारतीय जनता पार्टी में कुछ ऐसे दिग्गज चेहरे हैं जो भारतीय जनता पार्टी की बनी बनाई सरकार को कहीं ना कहीं धराशायी करा सकते हैं। इन चेहरों में नाम आता है Anilvij का। वो Anilvij जो अंबाला कैंट से सातवीं बार चुनाव लड़ते हुए नजर आए। शुरुआत में पिछड़ पिछड़ रहे थे, लेकिन जैसे ही समय आगे बढ़ता गया Anilvij कहीं ना कहीं अंबाला कैंट से जीत दर्ज करते हुए नजर आ रहे हैं। लेकिन Anilvij एक बड़ा स्टेटमेंट देते हैं, एक बड़ा बयान देते हैं कि अगर पार्टी चाहे तो मैं सीएम बनने के लिए तैयार हूं। सीएम शब्द का इस्तेमाल तो नहीं किया, लेकिन सीधा मतलब यही निकलता है। तो क्या भारतीय जनता पार्टी की सरकार अगर हरियाणा में बन रही है तो क्या मुख्यमंत्री चेहरे को लेकर भारतीय जनता पार्टी में स्थिति असमंजस की पैदा हो जाएगी? क्या अंदरूनी मतभेद के कारण भारतीय जनता पार्टी हरियाणा में फंस जाएगी? इससे जुड़े हुए तमाम सवाल यहाँ पर नजर आते हैं। न्यूज रूम में मौजूद हैं अमन सर, मेरे साथ मौजूद हैं।
अमन सर, जिस तरीके से हम हरियाणा में देख रहे हैं कि Congress पार्टी जीत रही थी, जश्न का माहौल था, लगभग देखा जा रहा था कि Congress पार्टी कई सीटों पर बढ़त बनाती हुई नजर आ रही थी, अचानक से ऐसी क्या वजह होगी कि Congress पार्टी पिछड़ती हुई नजर आ रही है, भारतीय जनता पार्टी बाजी मारती हुई नजर आ रही है?
देखिए, बिल्कुल नाज़मीन, सुबह का वक्त था जब रुझान आने शुरू हुए, उसके एक घंटे के अंदर ऐसा लगा कि Congress पार्टी ने जो कहा था कम से कम उस पर पूरा उतरते हुए दिखाई पड़ रहे हैं, क्योंकि Congress नेताओं की तरफ से कहा जा रहा था कि भाई इस बार हम सत्तर के आसपास सीटें लेकर आएंगे और दो हज़ार पाँच का भी रिकॉर्ड तोड़ तोड़ेंगे। हालांकि दो हज़ार पाँच में छियासठ सीटें थी और इस बार, इस बार हम सत्तर से भी ज़्यादा सीटें लेकर जाएंगे, ये Congress पार्टी के नेताओं का कहना था। लेकिन देखिए, राजनीति इसी का नाम है कि यहाँ पर प्रेडिक्शन और तमाम जो अटकलें हैं वो बहुत सारे लगाए जाते हैं, लेकिन अंत में जो लोगों ने फैसला किया होता है उसके ऊपर जब मतपेटियां खुलती हैं तब मोहर लगती हुई नजर आती है। अब जबकि स्थिति स्पष्ट दिखाई दे रही है, अगर मैं आपको दिखाना चाहूँ कि यहाँ पर लगभग ये मान के चलिए आपकी BJP पैंतालीस सीटों पर आगे है, तीन जीत चुकी है, यानी कि अड़तालीस सीटें BJP, Congress पार्टी चौंतीस पे आगे है, तीन जीत चुकी है, सैंतीस लगभग उनके पास आ रहे हैं। तो ये जो आंकड़ा है ये बता रहा है दोनों का कि यहाँ से अब जो चांसेस हैं Congress पार्टी के वो लगभग खत्म हो गए हैं और जो बड़बोनापन दिखाई पड़ रहा था, जलेबी के ऑर्डर पहले दे दिए गए थे, जश्न का माहौल दिखाई पड़ रहा था, वो कहीं ना कहीं अब फीका पड़ता हुआ दिखाई पड़ रहा है। लेकिन साथ में ये भी सोचना पड़ेगा कि BJP के खिलाफ इतना बड़ा माहौल होने के बावजूद भी अगर Congress पार्टी यहाँ पर जीत दर्ज नहीं कर पाती है तो यहाँ पर Congress पार्टी को भी अपने पर पुनर्विचार करने की ज़रूरत है कि लोगों में इतना गुस्सा था, लोग इतना कहीं ना कहीं BJP के खिलाफ माहौल बना रहे थे, लेकिन उसके बावजूद भी अगर इतनी कह सकते हैं विरोधी लहर के बाद भी अगर BJP यहाँ पर पूर्ण बहुमत अगर हासिल करती है तो ये Congress पार्टी के लिए बहुत बड़ा सबक है कि सिर्फ बातों से काम नहीं चलेगा, ज़मीनी स्तर पर आपका संगठन क्या काम कर रहा है, लोग क्या काम कर रहे हैं, तालमेल किस तरह से आप बनाते हैं।
Congress तो चुनाव आयोग पर ही सवाल खड़े कर रही है।
चुनाव आयोग पर सवाल खड़े कर रही है। जाहिर बात है कि भाई डाटा देर से अपडेट हो रहा है, ये हो रहा है, उससे क्या होने जाने वाला है कि अगर डाटा तेज भी अपडेट होगा तब भी तो आप कहीं ना कहीं चुनाव हार रहे हैं। और देखिए रणनीतिक तौर पर कहीं ना कहीं Congress पार्टी इसलिए भी फेलियर है। आप देखिए आम आदमी पार्टी के नेता लगातार इस कोशिश में रहे कि भाई हम जो है गठबंधन में आ जाएं, हमें पाँच से दस सीटें आप दीजिए, लेकिन Congress पार्टी की चाहे भूपेंद्र सिंह हुड्डा हो चाहे बाकी नेता हो, एक बार भी मानने को राजी नहीं हुए कि हम गठबंधन नहीं करेंगे, क्योंकि Congress पार्टी एक तरफा जीत दर्ज कर रही है। आप देखिए लगभग दो परसेंट का वोट जो है वो आपके खाते में चला गया। ये बताता है कि इस तरह से जो Congress पार्टी है उसने अनदेखी की है चीज़ों की और इसी वजह से वो चुनाव हारे हैं। आपको अगर याद हो ठीक ठीक तो अब मध्य प्रदेश चुनाव हुए थे, उस समय भी कमलनाथ जो सीएम पद के उम्मीदवार थे उन्होंने भी यही बात कही थी कि कौन अखिलेश वखिलेश मैं नहीं जानता। तो ये जो तमाम चीज़ें हैं जो अति आत्मविश्वास दिखाता है वो Congress पार्टी के ऊपर भारी पड़ा है। और अगर इतनी आ, कह सकते हैं BJP विरोधी लहर के बावजूद भी Congress पार्टी अगर चुनाव में जीत दर्ज नहीं कर पाई तो ये उनकी रणनीतिक हार है। क्योंकि यहाँ पर आप देखिए शैलजा चुनाव से पहले लगातार हुड्डा के ऊपर बयानबाजी करती है कि मेरी तो दो साल से बातचीत नहीं हुई है। वहीं हुड्डा के कह सकते हैं मुंह से भी कोई तारीफ नहीं सुनने को मिली शैलजा की, सीएम पद को लेकर आपस में तनातनी का माहौल बना रहा। तो ये तमाम कारण है जिसकी वजह से Congress पार्टी को यहाँ पर मुंह की खानी पड़ी है।
आ, सर, दो सीटों के बारे में जिक्र करूंगी और सवाल ये बन जाता है कि Congress पार्टी ने विनेश फोगाट को मौका दिया, जुलाना से चुनावी मैदान में उतरी, आ, आगे नजर आ रही हैं, जीत के कगार पर पहुंच रही हैं। वहीं अगर हम अटेली विधानसभा सीट की बात करें तो राव इंद्रजीत सिंह की बेटी भी पहली बार चुनाव लड़ती हुई नजर आई, या कहें कि भारतीय जनता पार्टी को मना लिया जाता है, लेकिन वही सीट अब हार में तब्दील होती हुई नजर आ रही है। तो इसमें क्या राव इंद्रजीत का भी जो एक फैक्टर होता है वो भी खत्म होता हुआ नजर आया अहिरवाल बेल्ट पर?
देखिए, जाहिर बात है क्योंकि यहाँ पर अगर आप इतने बड़े नेता बनने का की बात करते हैं, आप ये कहते हैं कि भाई अगर कोई सबसे अधिक काबिल है सीएम बनने का BJP के अंदर तो वो मैं हूँ, लेकिन उनकी बेटी अगर चुनाव में हार जाती है तो ये अब सवाल ज़रूर खड़े करेगा। वहीं अगर Congress पार्टी की बात करें, आपने जिस तरह से जुलैना से उन्होंने चुनाव लड़ा है और जाहिर बात है कि विनेश फोगाट को लेकर एक सिंपैथी कहने के लोगों के अंदर थी, लेकिन देखिए शुरुआत में विनेश फोगाट भी ऐसा नहीं है कि आगे थी या एक तरीके जीत कंफर्टेबल तरीके से उनको मिली है, बल्कि बड़े संघर्ष के बाद करीबन पाँच छः हज़ार वोटों से वो जीती हुई नजर आ रही है। तो ये जो तमाम फैक्टर है यहाँ पर Congress पार्टी को सोचने का ज़रूर यहाँ पर ज़रूरत है कि वो आखिर अपनी जो रणनीति थी, तमाम चुनावी वायदे थे, लोगों तक पहुँचाने में कैसे नाकाम नाकामयाब हो गए। और देखिए किसानों का माहौल कैसा बना हुआ था, लगातार नाराज़गी थी, कई BJP नेताओं को खदेड़ भी दिया गया और जिस तरह से तमाम तरह से BJP के खिलाफ माहौल बना हुआ था, दस साल से BJP सत्ता में थी, लोग नाराज़ भी थे, लेकिन इन सब कैसे चीज़ों को भी अगर Congress पार्टी कैश नहीं करा पाई है तो ये Congress पार्टी के लिए बहुत बड़ा आ, मेरे ख्याल से आत्ममंथन करने का विषय है कि यहाँ पर अगर इस तरह से भी चुनाव में वो हारेंगे तो फिर कहाँ से उनको उम्मीद प्राप्त होगी। ये अपने आप में बड़ा सवाल बन जाता है। राहुल गांधी दो तीन दिन में आकर माहौल बनाने का प्रयास तो करते हैं, लेकिन वो माहौल नाकाफ़ी रहा और यहाँ पर जो वोट निकल के सामने, हालांकि वोट के मामले में देखा जाए तो Congress पार्टी को लगभग चालीस परसेंट से ज़्यादा वोट मिले, वहीं BJP को उनतालीस परसेंट मिले, लेकिन जिस तरह से अगर वो दलों को साध पाते तो शायद यहाँ पर कहानी कुछ और बनती हुई नजर आती।
बिल्कुल, यहाँ पर Congress पार्टी कई बड़ी गलतियां करती हुई नजर आई थी। Congress पार्टी जिस लिहाज के साथ ये देख रही थी कि किसानों का मुद्दा, पहलवानों का मुद्दा एक ऐसा बड़ा मुद्दा बनता हुआ नजर आएगा जिसमें भारतीय जनता पार्टी घिर जाएगी, लेकिन उल्टा ही यहाँ पर माहौल देखने को मिला। Congress पार्टी जीत कर भी हार में कहीं ना कहीं दिखाई दे रही है, हारती हुई नजर आ रही है, क्योंकि Congress पार्टी में एक आपसी गुटबाजी नजर आती है। Congress पार्टी में भूपेंद्र सिंह हुड्डा का कहीं ना कहीं बोलबाला देखने को मिलता है। Congress पार्टी गठबंधन में चुनावी मैदान में उतरती हुई नजर नहीं आती, कई कारण नजर आते हैं, लेकिन भारतीय जनता पार्टी भी गठबंधन के साथ चुनावी मैदान में नहीं उतरी, लेकिन उसके बावजूद भी भारतीय जनता पार्टी सरकार बनाने में कामयाब नजर आ रही है, लेकिन मुख्यमंत्री चेहरा कौन होगा? क्या नायब सिंह सैनी ही होंगे या Anilvij का वो बयान भारतीय जनता पार्टी पर भारी पड़ता हुआ नजर आएगा? दिनेश मेरे साथ मौजूद है, दिनेश से जानने की कोशिश करेंगे। दिनेश, Anilvij जो कहते हैं कि जो पार्टी चाहेगी वो फैसला मेरे लिए सर्वोपरि होगा, मैं पहले भी कहता हूं कि मैं पार्टी के लिए हमेशा तत्पर रहूंगा, लेकिन Anilvij का ये बयान कहीं ना कहीं चुनौतियां भारतीय जनता पार्टी के लिए पैदा कर रहा है कि आप पार्टी के साथ तो हैं लेकिन पार्टी से बगावत करने के लिए भी तैयार हैं। आपको क्या लगता है मुख्यमंत्री चेहरे को लेकर भारतीय जनता पार्टी फंस सकती है?
देखिए नाजमीन, बड़ा गहरा चिंतन मंथन भाजपा को यहाँ पर करना पड़ेगा और यदि देखा जाए तो टेक्निकली यहाँ पर राव इंद्रजीत सिंह, रामविलास शर्मा, ओम प्रकाश धनखड़, कैप्टन अभिमन्यु और Anilvij, ये पांच ऐसे दिग्गज नेता हरियाणा में भारतीय जनता पार्टी के साथ, कुलदीप बिश्नोई को छोड़ देते हो क्योंकि वो भी बड़े राजनीतिक परिवार से आते हैं, चौधरी भजन लाल के बेटे हैं और पिछले कुछ वक्त पहले वो Congress पार्टी में शामिल थे। एक वक्त पर उनकी पार्टी होती थी हरियाणा जनहित Congress, और उस पार्टी ने 2009 में Congress की सरकार बनाने में अहम भूमिका निभाई थी, तो एक वो भी बड़ा चेहरा थे। लेकिन किरण चौधरी जो कि BJP में शामिल हो चुके हैं, कुलदीप बिश्नोई शामिल हो चुके हैं, वो सीएम की रेस से बाहर हैं। लेकिन देखा जाए तो अब सिर्फ दो ही चेहरे ऐसे बचे हैं जो सीएम की कुर्सी को लेकर अपना ताल ठोकते हुए नजर आ रहे हैं, जिसमें राव इंद्रजीत सिंह और Anilvij का नाम शामिल है। राव इंद्रजीत सिंह पिछले छह चुनाव जो है वो लोकसभा के लड़े हैं, विधानसभा का चुनाव उन्होंने नहीं लड़ा है। लेकिन Anilvij यहाँ से पिछले पांच चुनाव में लगातार अंबाला कैंट से जीत करके आए हैं, वरिष्ठ नेता हैं, इसमें कोई शक शुबा नहीं है और एक कार्यशैली जो है उनकी वो भी एक अलग तरीके की है। लगातार जो है यहाँ पर सरकार के अधिकारी हों चाहे कर्मचारी हों, तमाम जो है गृह मंत्रालय उनके पास पिछले वक्त में था, स्वास्थ्य मंत्रालय था, तो वहाँ पर रात में कई उन्होंने ऐसे इमरजेंसी दौरे किए जिसमें कई थानों की यहाँ पर जो पेंडिंग फाइल्स थी उनको लेकर अधिकारियों को फटकार लगाते हुए नजर आए, स्वास्थ्य सुविधाओं का जायजा लेते हुए नजर आए। तो एक जगह पर देखा जाए तो Anilvij की मांग बिल्कुल सही है, क्योंकि रामविलास शर्मा और Anilvij ये दोनों ऐसे नेता हैं जो पार्टी संगठन के साथ शुरुआती वक्त से जुड़े हुए हैं। लेकिन यहाँ पर कहीं ना कहीं नायब सिंह सैनी की जो पृष्ठभूमि है वो आरएसएस से जुड़ी हुई है और भारतीय जनता पार्टी ने जिस तरीके से मनोहर लाल खट्टर को एंटी इनकम्बेंसी को खत्म करने के लिए सीएम पद से हटाया, उसके बाद नायब सिंह सैनी की प्रोजेक्शन की गई, वो इसलिए की गई क्योंकि Anilvij का जो व्यक्तिगत स्वभाव है, जो उनका बिहेवियर है, वो थोड़ा खूंखार तरीके का है, दबंग तरीके के नेता हैं और इसीलिए भारतीय जनता पार्टी के लिए चुनौतियां थी कि यदि केंद्रीय हाईकमान कोई निर्देश देगा और उसको यहाँ पर Anilvij इंप्लीमेंट करते हुए हरियाणा में नहीं नजर आएंगे तो उनकी पार्टी के लिए यहाँ पर ये चीज, ये सही संकेत नहीं होंगे, इसलिए यहाँ पर Anilvij को चीफ मिनिस्टर नहीं बनाया गया। लेकिन फिलहाल देखा जाए फिर से ताल ठोकी है, चुनाव प्रचार के दौरान भी उन्होंने कहा कि यदि मुझे चीफ मिनिस्टर बनाते हैं तो मैं हरियाणा की तकदीर और तस्वीर बदलने का काम करूंगा। ये इस बार जो है मतगणना कंप्लीट भी नहीं हुई है और उससे पहले फिर से एक बार बयान देते हुए नजर आ रहे हैं कि सीएम कुर्सी के लिए मैं कहीं ना कहीं दावेदार हूँ और मैं हाईकमान से इस बारे में, इस मुद्दे पर चर्चा जरूर करूंगा। यानी कि कहीं ना कहीं उनकी अंदरूनी इच्छा ये जरूर है व्यक्तिगत कि चीफ मिनिस्टर उनको बनना चाहिए और पार्टी को उन्हें ये जिम्मेदारी देनी चाहिए। लेकिन देखना ये होगा कि नायब सिंह सैनी के चेहरे का पहले ही जब गृह मंत्री अमित शाह ऐलान कर चुके थे, तो क्या अब चुनावी जो है ये जो बेला खत्म हो चुकी है और मतगणना संपन्न होने को है, तो ऐसे में भारतीय जनता पार्टी उनके चेहरे पर विचार करेगी, ये बेहद लाजमी रहेगा देखना।
देखिए, हम बात करें Anilvij की, जो लगातार हम बात कर रहे हैं, Anilvij सातवीं बार चुनावी मैदान में उतरे हैं और अब जीत की कगार पर पहुंच रहे हैं।
हम्म।
पहले ऐसा था कि वो हार रहे हैं तो सीएम पद को लेकर क्यों मांग करें, अब तो जीत के कगार पर पहुंच रहे हैं, अब तो दावा जोरदार तरीके से वो ठोक सकते हैं।
जी।
अगर उनकी मांग को पूरा नहीं किया गया तो क्या Congress पार्टी इसका लाभ उठा सकती है?
देखिए, मुझे नहीं लगता कि Congress पार्टी में Anilvij जाते हुए नजर आएंगे, लेकिन क्योंकि पुराने कार्यकर्ता हैं और पार्टी के साथ लंबे वक्त से जुड़े हुए हैं। लेकिन सीएम पद की एक ऐसी महत्वाकांक्षा राजनेताओं की होती है, यदि वो कोई एक बड़ा ऑफर Congress पार्टी, क्योंकि यहाँ पर आंकड़ों में पिछड़ती हुई नजर आ रही है और Congress पार्टी यदि सरकार बनाने के लिए किसी तरीके की BJP में सेंधमारी करने की कोशिश करेगी और Anilvij के माध्यम से यदि वो रास्ता निकल पाएगा तो जरूर यहाँ पर Anilvij कुछ सोच विचार करेंगे। लेकिन मुझे नहीं लगता कि Congress पार्टी में जिस तरीके से सीएम कुर्सी को लेकर ही ये अंतर्कलह देखने को मिली और उसका खामियाजा कहीं ना कहीं उनको यहाँ पर विधानसभा चुनाव के परिणामों में भुगतना पड़ रहा है।
देखिए, बिल्कुल अब हरियाणा में तस्वीर और तकदीर बदलती हुई नजर आ रही है, क्योंकि Anilvij ने जो दावा किया था उस दावे के साथ अभी भी कायम नजर आते हैं। लेकिन अब ये देखना होगा कि भारतीय जनता पार्टी यकीनन अपनी सरकार हरियाणा में बनाकर रहेगी, लेकिन अब Anilvij की नाराजगी को चरम पर भारतीय जनता पार्टी पहुंचाएगी या फिर मुख्यमंत्री की कुर्सी Anilvij को दे दी जाएगी, ये एक बड़ा सवाल बना रहेगा जब तक भारतीय जनता पार्टी कोई बड़ा फैसला नहीं ले लेती है। इस पूरे मुद्दे को लेकर अब आपकी क्या राय बनती है, जब भारतीय जनता पार्टी पहले ही तय कर चुकी है कि नायब सिंह सैनी ही मुख्यमंत्री होंगे, इस बीच में Anilvij बार-बार भारतीय जनता पार्टी पर दबाव क्यों बना रहे हैं और भारतीय जनता पार्टी अब क्या फैसला लेगी? इस पूरे मुद्दे को लेकर आपकी क्या राय कमेंट सेक्शन में जरूर बताएं। देखते रहें SPN9news। धन्यवाद।